नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग लोक शिकायत अधिकार अधिनियम 2015 के तहत द्वितीय अपील किस प्रकार दायर करेंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को भी दबा लें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक कर देंगे। तो चलिए आज हम लोग जानेंगे लोक शिकायत अधिकार अधिनियम 2015 के तहत आवेदन हम लोग द्वितीय अपील प्राधिकार के समक्ष किस प्रकार करेंगे। इसका एक फॉर्मेट आता है, जिसमें फॉर्मेट ना हो वो इस प्रकार अपना सादा कागज़ पर भी अपना आवेदन कर सकते हैं द्वितीय अपील प्राधिकार के समक्ष। तो चलिए आवेदन में जब भी लोक शिकायत के समक्ष आवेदन किया जाता है तो एक मूल परिवाद संख्या एसएमएस के माध्यम से मिलता है, वो इसमें भर देंगे अपना। सेवा में द्वितीय अपील प्राधिकार, पहला अपीलकर्ता अपना नाम लिखेंगे, दूसरे में पिता का नाम लिखेंगे, तीसरे में पूरा पता लिखेंगे, चार में मोबाइल नंबर, ईमेल नंबर या आधार नंबर दे सकते हैं स्वेच्छानुसार। पाँच में लोक शिकायत निवारण अधिकार के तहत जो लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी बनाए जाते हैं एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकार के आदेश के विरुद्ध अपील दायर किया जाता है। तो मैंने लोक प्राधिकार रतवारा ओपी प्रभारी को बनाया था, इसलिए मैंने लोक प्राधिकार जिसकी आप शिकायत करते हैं वे वो होते हैं उस कार्यालय के प्रमुख। तो लोक प्राधिकार रतवारा ओपी प्रभारी द्वारा डीआर नंबर इतना, दिनांक इतना से सफ़ेद झूठा रिपोर्ट बनाकर प्रतिवेदन दिया गया है, लेकिन अनुमंडल लोक शिकायत निवारण पदाधिकारी द्वारा मेरी बात न मानकर सफ़ेद झूठा रिपोर्ट पर ही आदेश पारित कर दिया गया, जबकि इसकी सूचना मेरे द्वारा लिखित दी गई थी। तो मैंने अपना पक्ष रखते हुए एक लिखित प्रतिवेदन डाक के माध्यम से भेज दिया था। यदि आप लोगों को भी किसी प्रकार का संदेह लगे तो अपना पक्ष रखते हुए एक प्रतिवेदन डाक के माध्यम से भी अवश्य भेज दें तथा सुनवाई में उस प्रतिवेदन के आधार पर ही सुनवाई करें। छः नंबर में लिखेंगे उस आदेश की विशिष्टियाँ जिसके विरुद्ध अपील किया जा रहा है। आदेश में कहा गया है कि थाना स्तर से धारा 107, 116, 3 के तहत निरोधात्मक कार्रवाई कर दी गई है, जबकि सत्य यह है कि लोक प्राधिकार रतवारा ओपी प्रभारी द्वारा कोई कार्रवाई नहीं किया गया है और न ही यह मामला जनता दरबार में चल रहा है। यह केवल सफ़ेद झूठा टेबल रिपोर्ट है, इसकी जांच की जाए।
अपना जो भी आपके आदेश में जो भी मूल बातें हैं जिनके खिलाफ आप अपील करना चाहते हैं उसे यहाँ लिख देंगे। साथ में अपील का आधार न्याय नहीं मिलने के कारण, आठ में मांगी गई राहत सफ़ेद झूठा रिपोर्ट कर देने के कारण दोषी पदाधिकारी पर आर्थिक दंड लगाते हुए विभागीय कार्रवाई की अनुशंसा करने की कृपा की, जिससे मुझे न्याय एवं इंसाफ मिले। नौ नंबर में लिखना है कोई अन्य सुसंगत सूचना जो अपील के निष्पादन के लिए आवश्यक समझा जा रहा है। तो इसमें अपना जो भी मुख्य आपकी शिकायत है उसमें और भी कोई अन्य बात जोड़कर अपना पक्ष रखना चाहते हैं तो वो यहाँ लिख सकते हैं। तो ओपी रतवारा आलमनगर प्रभारी प्रतिपक्षी गण से अनुचित आर्थिक लाभ एवं दबाव में आकर वरिष्ठ पदाधिकारी को सफ़ेद झूठा रिपोर्ट कर देते हैं एवं मेरे परिवार के सदस्यों के ही साथ दुर्व्यवहार कर डराते धमकाते हैं। इस प्रकार आपको जो भी लिखना हो नौ नंबर में वह लिख देंगे। दस में है संलग्न किए गए दस्तावेज की सूची, तो उसमें दे देना है उस आदेश की स्वअभिप्रमाणित छायाप्रति जिसके विरुद्ध अपील किया, जिसके विरुद्ध अपील करते हैं उसे आदेश को स्वअभिप्रमाणित कर देंगे, अपना हस्ताक्षर इधर अपना तिथि लिख देंगे। जब भी आप अपील करेंगे तो प्रथम अपीलीय पदाधिकारी के समक्ष जो ऑर्डर पारित हुआ है, यह है प्रथम अपील का ऑर्डर, आप लोग देख लें, यह है, इसको स्वअभिप्रमाणित कर भेजना है। और मैं एक आप लोगों को खास इस मामले में एक निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोग भी यदि कभी शिकायत किए हों या करते आ रहे हों तो अपना पक्ष रखते हुए एक डाक के माध्यम से आप द्वितीय अपील या प्रथम अपील जो भी करते हों या शिकायत करते हों तो एक डाक के माध्यम से अपना प्रतिवेदन अवश्य लिख करके आप भेज दे देंगे। देखें, मैंने डाक के माध्यम से अपना प्रतिवेदन दिया था और इस प्रतिवेदन पर ही अपनी सुनवाई के समय अपना पक्ष रखते हुए अपनी बात रखेंगे तो आपको शीघ्र ही न्याय मिल सकता है। जय हिंद।